Hello friends, welcome to my YouTube channel Times_education। मेरा नाम है नंदिनी सिंह। डिस्कस करेंगे आज के वीडियो में evs की ये फोर्थ क्लास है और 18 नवंबर 2012 का ये previous year paper है और ये पार्ट वन है। इसका पार्ट टू हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे और इस वीडियो में 15 क्वेश्चंस होंगे। तो पहला क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में संकल्पनाओं को, एक मिनट रुकना, ये टाइपिंग मिस्टेक है, संकल्पनाओं है यहाँ पे, ये यहाँ पे संकल्पनाओं, संकल्पनाओं को स्पष्ट करने के लिए कविताओं और कहानी का प्रयोग करना डैश डैश सहायता करना है। यहाँ पे ऑप्शन है पाठ को आनंददायी और रोचक बनाने में, सेकंड ऑप्शन है स्थानीय एवं वैश्विक स्तर पर संसार की प्रकृति को खोजने और कल्पना करने की योग्यता को बढ़ावा देने में, थर्ड ऑप्शन है शिक्षार्थियों में निहित भाषा एवं सांस्कृतिक विविधताओं को ध्यान रखने में, फोर्थ ऑप्शन है सही दिशा में विद्यार्थियों की ऊर्जा का सारणीकरण करने में। तो इसका जो ऑप्शन है वो सेकंड ऑप्शन सही है, स्थानीय एवं वैश्विक स्तर पर संसार की प्रकृति को खोजने और कल्पना करने की योग्यता को बढ़ावा देने में। यही जो है वो सहायता करता है। जो हमारी पर्यावरण अध्ययन की कक्षा है उसमें हम कविताओं और कहानियों का प्रयोग इसीलिए करते हैं ताकि हम पूरा वर्ल्ड लेवल पे हम नेचर को खोज सकें, उसमें हम कम कल्पना कर सकें और उस जो कल्पना करने की योग्यता है, हमारी क्षमता है, हम उसको बढ़ावा दे सकें। तो इसका बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहयोगात्मक अधिगम में पुरानी एवं अधिक दक्ष विद्यार्थी छोटे एवं कम कुशल विद्यार्थियों का आकलन करते हैं। समूहों में द्वंद्व, सेकंड ऑप्शन है गहन प्रतियोगिता, थर्ड ऑप्शन है उच्च उपलब्धि और स्वगरमा, फोर्थ ऑप्शन है उच्च नैतिक विकास। तो इसका जो ऑप्शन है वो थर्ड ऑप्शन सही है। थर्ड ऑप्शन जो है वो है उच्च उपलब्धि एवं स्वगरमा। सहयोगात्मक अधिगम में बड़े और अधिक दक्ष विद्यार्थी छोटे और कम दक्ष विद्यार्थियों की क्या करते हैं, उच्च उपलब्धि और स्वगरमा का उनका आकलन करते हैं, जिससे क्या है कि ये आकलन करने की एक उनकी कौशल है इनका। तो ऑप्शन जो है वो थर्ड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमा प्रत्येक पाठ को रट कर तुरंत सीख लेती है, जबकि लीना चर्चा एवं ब्रेन स्टॉर्मिंग मतलब मस्तिष्क को मतलब स्ट्रॉम करती है के बाद प्रत्येक पाठ को समझती है। यह डैश डैश के विकासात्मक सिद्धांत की ओर संकेत करता है। ऑप्शन है सामान्य से विशिष्ट की ओर, सेकंड ऑप्शन है निरंतरता, थर्ड ऑप्शन है अंतः संबंध, यहाँ पे अंतर संबंध नहीं है, यहाँ पे है अंतः संबंध, अंतः संबंध। और फोर्थ ऑप्शन है व्यक्तिक भिन्नताओं। तो इसका जो ऑप्शन है वो फोर्थ ऑप्शन सही है, व्यक्तिक भिन्नता। ये व्यक्तिक भिन्नता है कि कोई व्यक्ति जो है, हर प्रत्येक व्यक्ति में मतलब भिन्नताएं पाई जाती हैं और प्रत्येक व्यक्ति में अलग अलग क्वालिटी होती है। तो ये, ये उस व्यक्ति की क्वालिटी है कि वो जो सीमा है वो रटकर सीख लेती है, लेकिन जो लीना है वो जो है ब्रेन स्टॉर्मिंग के द्वारा सीखते हैं, मतलब प्रत्येक पार्ट को समझ कर फिर सीखती है। तो ये क्या है, व्यक्तिक भिन्नताएं हैं और जो प्रत्येक व्यक्ति में जो होते हैं वो क्वालिटी अलग-अलग होती हैं। कोई बहुत जल्दी सीख जाता है, कोई बहुत देर में सीख पाता है। तो व्यक्तिक भिन्नता किन्हीं दो व्यक्तियों की आदत, शील गुण या बुद्धि तथा अन्य व्यवहारों के उत्तर से स्पष्ट होती है। इसका जो है वो डी ऑप्शन सही है, व्यक्तिक भिन्नता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से रोगों का वह समूह चुनिए जो मच्छरों से फैलता है। ऑप्शन है dengue, malaria, chikungunya. Second option है मलेरिया, हैजा, मियादी बुखार। थर्ड ऑप्शन है मलेरिया, डेंगू, हैजा। फोर्थ ऑप्शन है मलेरिया, चिकनगुनिया और मियादी बुखार। तो जो मच्छरों से जो फैलने वाला रोग है वो है डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया। ये जो रोग है वो क्या होता है, मच्छरों से होने वाले ये रोग हैं। इसका जो है ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांपों के संदर्भ में सही कथन चुनिए। ये सांप के बारे में चार ये कथन दिए गए हैं, इनमें से हमें फिर बताना है कि इनमें से कौन से जो तीन हैं वो सही हैं। तो हमारे देश में केवल चार तरह के जहरीले सांप पाए जाते हैं। सेकंड है नाग या मतलब जिसको हम कोबरा बोलते हैं, जहरीले सांपों का एक प्रकार है। थर्ड ऑप्शन है जहरीले सांप के चार खोखले दांत होते हैं। जब सांप किसी व्यक्ति को काटता है तो जो जो जहर के उसके खोखले दांत होते हैं, ये यहाँ पे तो जो उसके जहर के दांत होते हैं उसके क्या होता है, उसी से वो खोखले दांतों से उसके कहाँ शरीर में चला जाता है। और डी ऑप्शन है सांप के कांटे की दवाई सांप के जहर से ही बनाई जाती है। तो इसका जो ऑप्शन है वो सी ऑप्शन नहीं है, इसमें सी ऑप्शन इसका नहीं हो सकता। इसका जो है वो थर्ड ऑप्शन ए, बी और डी, क्योंकि चार जो सांप के होते हैं वो चार जहरीले दांत नहीं होते, उसके जो दो जहरीले दांत होते हैं। तो भारत में केवल चार प्रकार के जहरीले सांप पाए जाते हैं, जिनमें से king cobra, common krait, Russell viper और तथा स्केल्ड वाइपर ये होते हैं। और जहरीले सांपों में मुख्यतः दो खोखले दांत होते हैं और इसमें थर्ड ऑप्शन में क्या दिया गया है कि इसके क्या होते हैं, चार खोखले दांत। तो इसके चार खोखले दांत नहीं होते हैं, जो कि क्या करते हैं, व्यक्ति के शरीर में जहर पहुंचाने का काम करते हैं। और जो पोली पोलिवलेंट होता है वो सीरम नामक दवा का जो प्रयोग है वो सांप के काटे जो मरीज हैं उनको बचाने के लिए होता है, और यह सीरम जो है वो सांप के जहर से ही बनाया जाता है। तो इसके हिसाब से ये डी ऑप्शन भी सही है, बी ऑप्शन भी सही है। नाग कोबरा है जो वो जहरीले सांपों का ही प्रकार है और हमारे देश में चार तरह के सांप पाए जाते हैं। कौन कौन से? King cobra, common krait, Russell viper और स्केल्ड वाइपर। ये हमारे देश में चार प्रकार के जो हैं वो जहरीले सांप पाए जाते हैं। इसका जो ऑप्शन है वो थर्ड ऑप्शन सही है, ए, बी और डी, यहाँ पे सी गलत है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से पेट्रोलियम से सही अभिलक्षण चुनिए। अच्छी गंध का पतला नीला रंगीन द्रव, और सेकंड है बिना गंध का गाढ़ा तथा गहरे रंग का तरल बिना गंध, ये तो ऑप्शन पहले ही अलग हो जाता है और इसमें कोई अच्छी गंध नहीं आती है। बदबूदार पतला पीला, पीला तो नहीं होता है, तो ये तीन ऑप्शन है जो वे एलिमिनेट हो जाते हैं और जो सी ऑप्शन है वो बचता है बदबूदार गाढ़ा गहरे रंग का जो है वो तेल है, मतलब तरल तेल कुछ भी कह लो, यहाँ पे तेल है, तो इसका जो वो थर्ड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुबनी चित्रों को बनाने के लिए चित्रकारों द्वारा उपयोग किए जाने वाले रंग होते हैं। तो ऑप्शन है सोने चांदी का घोलकर, सोने चांदी को क्या करते हैं घोलकर बनाए गए पेंट के द्वारा। सेकंड है पिसे हुए चावल की रंगीन घोल। थर्ड है विशेष प्रकार से बनी पोस्टर रंग। फोर्थ है अति उत्तम गुणवत्ता के फाइबर पेंट। तो वो ना तो फाइबर पेंट होते हैं, ना ही पोस्टर रंग होते हैं और ना ही सोने चांदी के घोल से बनाए जाते हैं। वो जो है वो पिसे हुए चावल का रंगीन घोल होता है। और ये मधुबनी चित्रकला जो शैली है ये किसका, इसका संबंध कहाँ से है, बिहार से है। ये बिहार में पेंटिंग बनाई जाती है और इन चित्रों को बनाने के लिए जो चित्रकार होते हैं वो पिसे हुए चावल के रंगीन घोल का प्रयोग करते हैं रंग के रूप में। तो इसका जो ऑप्शन है सेकंड ऑप्शन सही है, पिसे हुए चावल की रंगीन घोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिसलेक्सिया मुख्यतः डैश डैश की समस्या से संबंधित है। बोलने और सुनने, पढ़ने, सुनने और बोलने। तो डिसलेक्सिया है इस, इस तरीके के काफ़ी ये जो हम ये विकार होते हैं जो हम लोगों में होते हैं, जैसे तो ये जो डिसलेक्सिया है वो पढ़ने से संबंधित है, क्योंकि इसमें क्या होता है जब जो इस इससे ग्रस्त जो बालक होता है वो उसको पढ़ने में समस्या आती है। वो जैसे सौ लिखा है तो उसको वाज पढ़ेगा और वॉज लिखा है तो उसको सौ पढ़ेगा, तो उसको इस प्रकार की पढ़ने में क्या होती है, समस्या होती है। तो इसका जो ऑप्शन है बी ऑप्शन सही है, पढ़ने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकों में अभ्यास एवं गतिविधियों को उपलब्ध कराना चाहिए। तो ऑप्शन है प्रकरणों के प्रकरणों में अंतर्निर्मित, और बी है पुस्तकों में अलग अलग स्थानों पर, सी है इकाई के अंत में, और डी है पाठ के अंत में। तो जो पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक है उसमें जो अभ्यास हैं और गतिविधियां हैं उनको क्या कराना चाहिए, प्रकरणों में अंतर्निर्मित रूप से उपलब्ध कराना चाहिए, जिससे विद्यार्थी क्या करें, वातावरणीय ज्ञान के विस्तार को समझ सकें और उत्तम जो है उत्तम नागरिकता का इससे क्या होगा, उनमें विकास भी किया जा सकता है। तो प्रकरणों में अंतर्निर्मित मतलब जो जैसे टॉपिक दिए गए हैं तो प्रत्येक टॉपिक के बाद वहीं हम नीचे उनकी क्या करेंगे, उनको थोड़ी सी एक्सरसाइज छोटी सी दे देंगे, फिर उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक। आपने एनसीईआरटी की बुक्स देखी हैं, कुछ इसी तरीके की होती हैं। तो इसका जो ऑप्शन है ये ऑप्शन सही है, प्रकरणों में अंतर्निर्मित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षकों को क्या करना चाहिए, इनमें से ये ऑप्शन दिए गए हैं। बच्चों के दृष्टिकोण को स्वीकार करना एवं सम्मान देना चाहिए। बी ऑप्शन है अभिभावकों के विचारों को स्वीकार करना एवं सम्मान देना चाहिए। थर्ड ऑप्शन है विशेषता प्रयोगों पर ध्यान देना चाहिए। फोर्थ ऑप्शन है विशेषता पुस्तकों और परीक्षणों पर ध्यान देना चाहिए। तो इसका जो ऑप्शन है, देखो पुस्तकों पर हम ध्यान नहीं देंगे, पुस्तकों पर हम ध्यान बिल्कुल नहीं दे सकते, क्योंकि एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग जो है वो हम बच्चों को पुस्तकों पर या रटवाने जैसी चीज़ों पर, डेफिनेशन रटवाना, ऐसी चीज़ों पर हम क्या करेंगे, जोर नहीं देंगे। तो पुस्तकों पर हम जोर नहीं देंगे, ये पहले ही अलग हो जाता है। अभिभावकों के विचारों को स्वीकार करना, ये भी नहीं होंगे। बच्चे, बच्चों को हम स्वीकार तो कर सकते हैं उनके दृष्टिकोण को, सम्मान भी देख सक, दे सकते हैं, लेकिन जो बेस्ट ऑप्शन इसका जो है वो है सी ऑप्शन। विशेषता क्या करेंगे, हम प्रयोगों पर ध्यान देंगे। तो हम प्रयोगों पर ध्यान दे के क्या कर सकते हैं कि जैसे उन हमारे पर्यावरण अध्ययन का जो शिक्षा का मूल उद्देश्य है वो क्या है, विद्या विद्यार्थियों को पर्यावरण समस्याओं से संबंधित ज्ञान तथा मूल्यों के विकास द्वारा भावी जीवन के लिए तैयार करना। अतः इस उद्देश्य की पूर्ति हेतु हम क्या करेंगे, एक शिक्षक को क्या करना चाहिए, नवीन प्रयोगों पर ध्यान देना चाहिए, जिससे क्या हो बच्चे नई नई चीज़ें सीख सकें। तो क्या करेंगे, विशेषतः हम प्रयोगों पर ध्यान देंगे, उन्हें नेचर से जोड़ने की कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा। हम जैसे पर्यावरण अध्ययन में भ्रमण, ये ऐसी चीज़ों को हम शामिल करेंगे इसमें। तो इसका जो है वो सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर बच्चे को आकलन करने का, बच्चे का आकलन करने का सर्वश्रेष्ठ तरीका है। तो मतलब वो तरीका कौन सा है, मतलब किसका प्रयोग करके हम बच्चों के बच्चों का आकलन कर सकते हैं, गृह कार्य, योगात्मक कार्य, पोर्टफोलियो या आवधिक परीक्षाएं। तो इसका जो ऑप्शन है वो सी ऑप्शन सही है। पोर्टफोलियो के थ्रू क्या करेंगे हम बच्चों का, प्राथमिक स्तर पर जो बच्चे होते हैं उनका आकलन करने के लिए सर्व सबसे उत्तम तरीका है। इससे क्या होगा कि इसके जो माध्यम से क्या करेंगे, बच्चों का आकलन योजनाबद्ध और पारदर्शी तरीके से हम कर सकते हैं। तो इसका जो ऑप्शन है सी ऑप्शन सही है, पोर्टफोलियो के थ्रू हम बच्चे का आकलन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षक को पढ़ाते समय दृश्य श्रव्य सामग्री सामग्रियों एवं शारीरिक गतिविधियों का प्रयोग करता है, क्योंकि यह अधिगम वृद्धि में अधिकतम इंद्रियों का उपयोग करते हैं, शिक्षक को आराम उपलब्ध कराते हैं, शिक्षक को आराम उपलब्ध कराते हैं, ये पहले ही अलग हो गया। प्रभावी आकलन को शुभम बनाते हैं, ये तो ठीक है। शिक्षार्थियों को दिशा परिवर्तन उपलब्ध कराते हैं। इसका जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है क्या होगा, अधिकतम जो अधिगम वृद्धि में क्या होंगे, अधिकतम हम लोग इंद्रियों का उपयोग करते हैं, क्योंकि जब दृश्य श्रव्य सामग्री होगी तो हम कान भी खोल के हम एकदम से सुनेंगे, और जब वो जो श्रव्य और द्रव्य दृश्य है जो मतलब यहाँ पे दृश्य है तो वो हम देखेंगे तो हम अपनी आंखें भी खुली रखेंगे। हम अगर उसमें से कुछ नोट करना होगा तो हम हाथ को भी अपना चलाएंगे। तो इस प्रकार से क्या होगा कि अधिगम वृद्धि के लिए क्या करेंगे हम, अधिकतम इंद्रियों का इसमें प्रयोग करेंगे। तो इसका जो है वो ए ऑप्शन सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश डैश के अलावा निम्नलिखित पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने की विधियां हैं। ऑप्शन है सहयोगात्मक अधिगम, सेकंड है निर्देशित खोज, थर्ड है व्याख्यानों द्वारा स्पष्ट करना और फोर्थ है समस्या समाधान। तो डैश डैश के अलावा निम्नलिखित पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने की विधियां, सहयोगात्मक अधिगम ठीक है, निर्देशित खोज करना ये भी हम करते हैं और समस्या समाधान भी करते हैं, लेकिन व्याख्यान द्वारा स्पष्ट करना, इसके अलावा एक मिनट रुकिएगा, इसका जो है हाँ व्याख्यानों द्वारा स्पष्ट कराना, ये बिल्कुल इसका जो है वो सही ऑप्शन है कि सहयोगात्मक अधिगम, निर्देशित खोज और समस्या समाधान पर्यावरण अध्ययन के लिए क्या होते हैं, शिक्षण के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण गतिविधियां हैं। लेकिन जबकि हम व्याख्यानों द्वारा किसी प्रकरण को स्पष्ट करना या इतिहास की शिक्षण की महत्वपूर्ण विधि है, तो हम व्याख्यान द्वारा स्पष्ट क्या करेंगे, हिस्ट्री सब्जेक्ट को, ना कि हम पर्यावरण को। अगर हमें पर्यावरण को अच्छे तरीके से पढ़ाना है, उसका शिक्षण करना है, तो हम क्या करेंगे, सहयोगात्मक अधिगम को अपनाएंगे, निर्देशित खोज और समस्या समाधान। तो इसका जो ऑप्शन है व्याख्यान द्वारा स्पष्ट करने के अलावा क्या करेंगे, पर्यावरण अध्ययन की जो तीनों क्या हैं विधियां हैं। तो इसका जो ऑप्शन है वो, इसका जो ऑप्शन है वो सी ऑप्शन सही है, व्याख्यान द्वारा स्पष्ट करने के अलावा हम ये सारी विधियों को अपनाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश डैश के अलावा बच्चे के विकास को आकार देने वाले वातावरणीय कारकों में निम्नलिखित सभी शामिल हैं। ऑप्शन है इसमें शिक्षा की गुणवत्ता, पौष्टिकता की गुणवत्ता, शारीरिक गठन या संस्कृति। तो इसका जो ऑप्शन है वो है थर्ड ऑप्शन सही है, शारीरिक गठन। शारीरिक गठन के अलावा बच्चे के विकास को आकार देने वाली वातावरणीय कार्य को में ये शिक्षा की गुणवत्ता भी शामिल है, पौष्टिकता की गुणवत्ता और संस्कृति, ये सब शामिल है, बस शारीरिक गठन को छोड़कर। किसी भी बच्चे का शारीरिक गठन जो है वो उसके वंशानुक्रम वंशानुक्रम का परिणाम है, जबकि बच्चे की शिक्षा की जो गुणवत्ता है, उसकी पौष्टिकता की जो गुणवत्ता है और उसकी संस्कृति क्या है, उसके वातावरण का परिणाम है। तो इसमें क्या पूछा था, वातावरणीय कारक। तो वातावरणीय कारक कौन सी होगा, शिक्षा की गुणवत्ता, पौष्टिकता की गुणवत्ता और संस्कृति। जबकि जो शारीरिक गठन है वो क्या है, उसके वंशानुक्रम का ही एक परिणाम है। तो इसका जो है वो सी ऑप्शन सही है, शारीरिक गठन के अलावा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा में प्रभावी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया होती है जब शिक्षक बच्चों के ज्ञान को पढ़ाई जाने वाली नई संकल्पना के साथ जुड़ने में जोड़ने में सहायता करते हैं। इसके पास में निहित उद्देश्य है डैश डैश को बढ़ावा देना।
तो इसका जो ऑप्शन है पहला शिक्षार्थी स्वायत्तता, सेकंड है पुनर्बलन, थर्ड है ज्ञान का सहसंबंध एवं स्थानांतरण, फोर्थ है व्यक्तिगत भिन्नता। इसका जो ऑप्शन है वो सी ऑप्शन सही है, ज्ञान का सहसंबंध एवं स्थानांतरण। ये क्या होगा, नवीन जब संकल्पनाओं को बच्चों के जो पूर्व ज्ञान से हम जोड़ते हैं, जोड़कर हम जब उसको पढ़ाते हैं, तो ये जो प्रक्रिया का ज्ञान है वो क्या किस पे डिपेंड है, वो ज्ञान का सहसंबंध और स्थानांतरण के उद्देश्य को पूरा करता है। इसी प्रक्रिया में क्या करते हैं बच्चे जो हैं वो दैनिक जीवन की घटनाओं को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के प्रकरण से जोड़ा जाता है, जिससे बच्चे क्या हैं कि वो बहुत ज़्यादा अच्छे से सीख सकें। हाँ, जब वो कोई चीज़ सीख रहे हैं तो हम उनको दैनिक जीवन से जोड़ देंगे, जिससे बच्चों को ये जो चीज़ें हैं, ये जो कोई टॉपिक हम पढ़ा रहे हैं वो ज़्यादा देर तक उन्हें याद रख सकें बच्चे। तो इसका जो ऑप्शन है सी ऑप्शन सही है, ज्ञान का सहसंबंध एवं स्थानांतरण। तो ये थे आज के पंद्रह क्वेश्चन। नेक्स्ट वीडियो में हम इसी के पार्ट टू को डिस्कस करेंगे, जो कि अठारह नवंबर 2012 का ही पेपर है। जो बचे हुए पंद्रह क्वेश्चन है वो उसमें डिस्कस करेंगे। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और जो भी सजेशन हो वो कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.